करमचारी चैन आयोग SSC मच्छेद द्वारा आयोजी दिल्ली पुलिस में कांस्टेविल कारकारी पुलिस और महिला भरती परिच्छा 2020 में सालवरों के जर्ये धानली करने वाले 12 अभियुक्तों को स्टीफ द्वारा गिरिफतार क्या गिया है गिरिफतार अभियुक्तों में बिहार प्रांत के थाना रोह तक सासाराम निवासी महन सिंग पुत्र रामधनी सिंग धननजे कुमार उफ विधायक पुत्र स्वर्गी मानिक चन अशोक कुमार मौरिया पुत्र धुरु नारायन जनपत गोरकपूर जय परकाश यादो, पुत्र रामचन निवासी जनपत परयाग राज अमिरस जनपत अवरिया विधैन्ध यादो, पुत्र बेचन यादो निवासी थाना खोराबार जनपत गोरकपूर। विकास सिंग, पुत्र विरेन सिंग, निवासी सह जन्वा, जन्पद गोरकपूर, अभिशेक कुमार यादो, पुत्र हर्विन सिंग, जन्पद औरिया, पिंटु यादो, पुत्र महेश चंद यादो, जिला इटावा, रामाशिश मिश्रा, पुत्र मुनिराज मिश्रा, नि 11 मोबाइल फून 14 आधार कार्ड एक डायरी हिसाब किताब के कूट रचित 6 परवेश पत्र 6 मोटर साकिल तथा 44 विभिन मोबाइल की स्क्रीन शाट की हार्ड कापी बरामत की गई है उत्तर परदेश STF को सूचना प्राप्त हो रही थी कि पूरवी उत्तर परदेश में विभ संकलन एवं कारवाई के लिए निर्देशित किया था जिसके अनुपालन में पुलिस उफादीचक STF फेल्ड इकाई धर्मेश कुमार साहु के नेतुरित में STF फेल्ड इकाई गोरगपूर के निरिचक सत्यपरकाश सिंग के नेतुरित में STF गोरगपूर की टीम द्वार अधिसूचना संकलन की कारवाई की गई जिसके तहद विभिन विशलेशर समिच्चा वसत्यापन के उपरां 12 अभ्युक्तों को पैडले गंचोराहे के पास से ग्रिफतार किया गया है पकड़े गए अभ्युक्तों ने अलग-अलग तथा एक साथ पूछताच की गई तो म यक्तियों को खोज कर लाते हैं और मिलते जूलते सालवर की वेवस्था कर आरलाइन सेंटर पर वहां के करमचारियों से सेटिंग कर सालवर को अभ्यारतियों की जगा बैठाते थे जिसकी सूचना पर स्टेफ के निर्चक सत्यपरकाज सिंग ने बड़ी करवाई करते 12 सालवरों को ग्रिफतार किया है जिसके संबने कैंट थाने में मकदमा दर्चकरविदी करवाई की जा रही है खपच्ब्ग्प्दा की जा मक्यार्वरों की झाने की जाने की में जाने के जाने की में धाद बाजी है इंग की जाने की की completing छोने की फ..........